हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो टिक सॉफ्वेर अगेडमी आज हम आपको च्खाएंगे कि मैट्रियल गूरूप क्या होता है और टिक सॉफ्वेर में इसे किस तरह से यूज किया जाता है मैट्रियल गूरूप में कंपनी अपने आइटम्स के गूरूप को डिफाइन करती है मैट्रियल गूरूप एक ऐसी की है जो से मैट्रियूबीट्स वाले मैट्रियल को गूरूप करती है हर मैट्रियल को एक पर्टिकुलर मैट्रियल गूरूप असाइन किया जाता है material group basically reporting को smooth करने में help करता है जैसा कि आप example में देख सकते हैं कि मैंने या पर एक electronics नाम का group बनाया जिसके अंदर चार category हैं टीवी, laptop, mobile, speaker TV भी अपने आप में group है जिसके अंदर अलग-अलग brands हैं laptop के अलग brand है, mobile के अलग brands है, speaker के अलग brands है तो आईए, देखते हैं कि TIX software में किस तरह से work करता है group name field में हम group का नाम एंटर करेंगे कि किस group के अंदर हमें कौन सा metal रखना है li's name जो उसका substitute name भी हो सकता है जैसे की under group अब यह जो already group है, यह किस group के अंदर आएगा यह भी हम define कर सकते हैं fig group type जो है, यह by default बनाई हुई types हैं जो कि हर इंडर्स्ट्री में यूज होती हैं जैसे कि finished good हुआ, fixed assessed, consumable items, raw materials, semi-finished tool fixtures, measurement instrument यह fixed हैं, इनके under ही आप बाकी सारे group बना सकते हैं item series, item series का benefit आपको मिलता है जब हम कोई भी item series बनाते हैं तो हमारा उसी item series से code बनता है उस product के लिए for example, जैसे मैंने यहाँ पर bike नाम का group बनाया अब इसमें मैं जो भी product बनाऊंगा उसकी item series मैंने बाइक डाली है तो उसकी code के starting bike 0001 002 003 ऐसे चलती रहेगी last जो है field tariff heading अगर आपके अगर plant में tariff heading यूज हो रही है किसी भी product के लिए किसी भी material के लिए तो आप यहाँ enter कर सकते हैं यह था material group tick software में अधिक जानकारे के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं www.tickforgrowth.com डेमो के लिए हमें miss call कीजिए 75330 16990 या फिर हमें एक mail drop कीजिए sales at the rate ticksforgrowth.com थांक यू थांक यू वेरी मच्च